श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दर्शकों, कैसे हो? आशा करते हैं कि आप सब स्वस्थ एवं सुरक्षित होंगे। दर्शकों, आज तीन मार्च और दिन शुक्रवार, साथ ही आज आंवले की एकादशी पड़ रही है। दर्शकों, आज की जो ये एकादशी है, इस एकादशी का विशेष महत्व माना जाता है, क्योंकि आज आपको एक नहीं बल्कि दो दो देवी देवताओं का आशीर्वाद प्राप्त होगा। साथ ही आज दुर्लभ नहीं बल्कि महासंयोग बन रहा है। ऐसे में दर्शकों, आज के दिन का आज हम आप सभी को बहुत ही अचूक और दुर्लभ कार्य बताने जा रहे हैं। इस कार्य को, इस उपाय को आप सभी को करना है। दर्शकों, आज शुक्रवार का दिन है, साथ ही आंवले की एकादशी पड़ रही है, तो आज के दिन भगवान शिव की भी पूजा की जाती है। उनकी शिवलिंग पर जल अर्थ की, जल अर्पित किया जाता है। दोस्तों, यह मान्यता है कि आंवले की एकादशी के दिन शिवलिंग पर जल अर्पित करने से, भगवान शिव का स्मरण करने से एवं माता लक्ष्मी की पूजा आराधना करने से व्यक्ति के जीवन की सभी प्रकार की समस्त समस्याओं से उसे छुटकारा मिलता है। साथ ही उसके जीवन में आ रही जो जो समस्या होती है वह दूर हो जाती है। तो ऐसे में आज एकादशी का दिन है, बहुत अच्छा दिन है और आज हम आप लोगों को कुछ ऐसे यानी कि कार्य बताने वाले हैं जिन्हें आप लोगों को आज के दिन अवश्य करना चाहिए और इन्हें करने से माता लक्ष्मी प्रसन्न होती हैं, साथ ही भगवान विष्णु भी प्रसन्न होते हैं और साथ ही आज एकादशी का दिन है तो भगवान शिव भी प्रसन्न होते हैं। तो इन कार्य को करना है, किस तरह से करना है, किस प्रकार से करना है, संपूर्ण जानकारी विधिवत आप सभी दर्शकों को बताने वाले हैं। अगर आप सभी इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो सके और हो सके तो अपने मित्र बंधुओं तक, मित्र दोस्तों तक और परिजनों तक इस छोटी सी जानकारी को, इस छोटे से उपाय को शेयर जरूर कर दीजिएगा ताकि उन्हें भी इस उपाय का लाभ प्राप्त हो सके और जीवन में गरीब और निर्धन ना रह सके। तो दोस्तों, आज शुक्रवार का दिन है। शुक्रवार का दिन आपको पता है कि माता लक्ष्मी को समर्पित होता है और माता लक्ष्मी की दृष्टि अगर किसी व्यक्ति के ऊपर हो जाए तो उसके जीवन में कभी गरीबी और कंगाली नहीं आती है, वो हमेशा धनी बना रहता है। ऐसे में दर्शकों, आज आंवले की एकादशी है तो आज भगवान शिव का भी दिन है। ऐसे में आज के दिन उनकी पूजा की जाती है, शिवलिंग की पूजा की जाती है। तो दर्शकों, यह मान्यता है कि आंवले की एकादशी के दिन और साथ ही शुक्रवार के दिन गाय को चारा खिलाना चाहिए, हरा चारा खिलाना चाहिए। साथ ही इस दिन आप जब भी भोजन करें तो उससे पहले आप एक रोटी गाय को अवश्य खिलाएं। दोस्तों, मान्यता है कि गाय माता को माता माना जाता है क्योंकि जब देवता और असुरों के बीच में समुद्र मंथन हुआ था तो उस बीच चौदह रत्न उत्पन्न हुए थे और उनमें से एक रत्न गाय माता थी और गाय माता को मनुष्य के कल्याण के लिए धरती लोक पर भेजा गया था। इसलिए गाय माता को तैंतीस कोटि देवी देवताओं का आशीर्वाद है। इसलिए गाय माता को आज के दिन आप चारा अवश्य खिलाएं, उन्हें प्रणाम करें, उनके सिर पर हाथ फिराएं और अपनी मनोकामना बोले। मान्यता है कि ऐसा करने से बड़ा ही शुभ माना जाता है, सब कार्य में प्रगति मिलती है, उनका आशीर्वाद भी मिलता है।
ऐसे में दर्शकों, आज शुक्रवार का दिन है तो आज आप दान पुण्य करें। दान में आप भोजन और कपड़े का दान करें, क्योंकि कभी भी पैसों का, धन का दान नहीं करना चाहिए, क्योंकि हमारे भारतीय संस्कृति के अनुसार जो धन है, जो पैसा है, उसे लक्ष्मी माना जाता है और हमारे घर की लक्ष्मी को ही अगर हम दान कर देंगे तो हमारे पास फिर बचेगा क्या। ऐसे में ये भी मान्यता है कि पैसों का दान करने से घर की धन जो लक्ष्मी है वह दूर जाती है, घर में लक्ष्मी नहीं आती है और गरीबी आने लगती है। तो कभी भी आज के दिन आप पैसों का दान न करें, भोजन और कपड़ों का दान करें। प्रिय दर्शकों, ऐसे में आज बहुत अच्छा संयोग बन रहा है तो आज की शाम आप लोग अपने घर के पूजा स्थल पर बैठे और वहां पर एक दीपक जलाए देसी घी का। दीपक जलाने के बाद में थोड़े से धनिया के दाने उस दीपक के लोहे में दिखाकर और आप अपने घर की तिजोरी में रख दें। ऐसा करने से मान्यता है कि कभी धन की कमी नहीं होती है और माता लक्ष्मी का आशीर्वाद पूर्ण रूप से मिलता है और हर कार्य में सफलता प्राप्त होती है। तो इस कार्य को एक बार ज़रूर कीजिएगा और उम्मीद करते हैं कि आप सभी को यह वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में।